पुलिस प्रवक्ता ने जानकारी देते हुए बताया कि आरोपी बहुत ही शातिर किस्म के अपरादी है आरोपी जस्टायल से इंडस इंड क्रेडिट काड धारकों का डाटा खरिते थे क्रेडिट काड पर Terazs всего करने से क्रेडिट काड पर कुछ reward points मिलते हैं जिनने cash bank किया कोई अन्य समान खरीदने के लिए बियोग में लिया जा सकता है इसी का फायदा उठा कर आरोपी क्रेडिट कार्ड धारकों को फर्जी लिंग भेजते थे और उन्हें रेवर्ड पॉइंट्स को कैश करवाने का लुभावना उफर देते थे आरोपी अपने कॉल सेंटर के जरिये ऑनलाइन कॉल करते थे जो की इंडी कॉल अप की मदद से कॉल की जाती है इंडी कॉल अप के जरिये मन चाहे नंबर से कॉल की जा सकती है कॉल SBA हेलप लाइन नंबर 390-20202 से की जाती है कॉल करके लोग गलत सूचना देते हैं कि आपका क्रेडिट कार्ड को ब्लॉक किया गया है आपके प्रेंटिट कार्ड को 3-4 दिन के अंदर जारिकर आपके एड्रेस पर भेज दिया जाएगा जो की सिक्योरिटी के साथ निजी जानकारी साजा करने को बोलते कस्टुमर अपनी निजी जानकारी जैसे कार्ड नंबर सीवी नंबर एक्सपारी डेट को साजा कर देते हैं आरोपी पूरी जानकारी को क्रेडिट कार्ड की राशी को अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करते थे जिसका OTP अधूरी जानकारे होने के कारण उपलब्द करवा देते हैं